नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Motor Doc चैनल में। आज हम बात करने वाले हैं Alto 800 के clutch और gear box के बारे में। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं Alto 800 के clutch के बारे में। तो clutch एकदम मक्खन की तरह स्मूथ है और इसको आपको दबाते टाइम कुछ भी तकलीफ़ बिल्कुल भी नहीं, महसूस नहीं होगा। Clutch का ट्रैवल मॉडरेट है और clutch इतना स्मूथ है कि आपको गियर शिफ्ट करने के टाइम आपको पूरा clutch दबाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। हालांकि अगर आप कोई और गाड़ी कोई और कंपनी के बारे में बात करेंगे तो आपको पूरा clutch दबाना पड़ेगा और तभी आप गियर शिफ्ट कर पाएंगे, वरना आपका गियर जो है निर्धारित गियर पे गिरने को नहीं होगा। रही बात उसकी, तो आप आधे clutch में ही आप गियर कभी कभार बदल सकते हैं, पर ये रिकमेंडेड नहीं है। हाँ, मैं रिकमेंड करता हूँ आप clutch को पूरा दबाएं और गियर को आराम से शिफ्ट कीजिए। सो clutch बहुत ही लाइट होने के कारण आपको सिटी में और हाईवे में ट्रैवल करते टाइम कुछ भी मुश्किलातें नहीं आएंगी। आराम से आप सिटी के ट्रैफिक में भी आप उसको आराम से चला सकते हैं। पर जो चाहते हैं ऑटोमेटिक वर्जन को और प्रेफर करते हैं ऑटोमेटिक gear box को, मैं सुझाव देता हूँ आप एस्प्रेसो देखिए, जो सिटी के लिए बहुत ही एडिक्वेट है। ओके, पर शायद आपको अगर हाईवे में चलाना चाहते हैं तो शायद ये आपको इतनी सेफ़ नहीं हो सकती जितना आप competition के कोई और गाड़ी से कंपेयर करेंगे तो। पर सिटी में चलाना चाहते हैं आप, आप, आपको एक ऑटोमेटिक gear box चाहिए कम प्राइस में, तो डेफिनेटली एस्प्रेसो मारुति का एक बहुत ही अच्छा ऑप्शन है। तो ये बात रही clutch की। सो clutch में आज तक मुझको पाँच साल में कोई दिक्कत नहीं आई, आराम से गियर शिफ्ट होता है, चाहे वो हाईवे हो या हो सिटी के सिटी ट्रैफिक कंडीशन में कुछ भी तकलीफ़ें नहीं आती। अगर अब अब हम बात करते हैं gear box के बारे में, तो gear box भाई साहब बहुत ही अच्छा है, बहुत ही स्मूथ है, ट्रैवल मॉडरेट है और आपको गियर बदलते टाइम कोई भी मुश्किलातें नहीं आएंगी बिल्कुल भी। हम बात करते हैं इसके एक एक गियर के बारे में। तो पहला गियर होगा आपको उठाने के लिए बहुत ज़रूरी है आपको पहला गियर। सेकंड गियर आप यूज़ कर सकते हैं कोई चढ़ाई में चढ़ने के लिए। आपकी गाड़ी में अगर दो से ज़्यादा बंदे बैठे हैं तो शायद एयर कंडीशनर के साथ चढ़ने में मुश्किलातें होगी, तो अभी आप सेकंड गियर का इस्तेमाल कर सकते हैं। और क्विक ओवरटेक्स के लिए आप भी सेकंड गियर का इस्तेमाल बहुत ही अच्छी तरह से कर सकते हैं। रही बात तीसरे गियर की, तीसरे गियर तो बहुत ही अच्छा है ओवरटेक करने के लिए, क्विक ओवरटेक्स करने के लिए सिटी के में जो आपको इंस्टेंट बूस्ट चाहिए, जो मिड रेंज का पंच चाहिए, वो आपको तीसरे गियर में बहुत ही अच्छे से आसानी से आप उसको शिफ्ट कर सकते हैं और इसको यूज़ कर सकते हैं। पर भाई साहब मेरा जो फेवरेट गियर है Alto 800 का, वो है इसका चौथा गियर, क्योंकि आप कम से कम 30 किलोमीटर प्रति घंटे के रफ्तार से आप जा सकते हैं, 140 किलोमीटर प्रति घंटे के रफ्तार में आराम से, और गाड़ी ऐसे रेफ करेगी रेफ करेगी रेफ करेगी, बिल्कुल आपको मज़ा ही आ जाएगा और वो ही आपको स्पोर्ट कार वाली फीलिंग मिलेगी। जो इंजन से इसका साउंड आता है और एग्जॉस्ट से इसका साउंड आता है, भाई साहब आपको एकदम मज़ा आने वाला है इसके चौथे गियर को चलाने के लिए। और इसका पावर रेंज इतना अच्छा है, आप चौथे फोर्थ गियर पे आपको बिल्कुल भी बहुत मज़ा आएगा। पर ध्यान रखिए, अगर आप जाएंगे इसको चलाएंगे इसको 120 130 के बाद तो इसका एवरेज बहुत ही कम हो जाएगा चौथे गियर में। और रही बात पांचवें गियर की, अगर आप क्रूज़ कर रहे हैं हाईवे पे तब आपके लिए पांचवा गियर बहुत ही किफ़ायती है, बहुत ही लाभदायक है और इंजन का साउंड बहुत ही कम हो जाता है कंपेयर टू फोर्थ गियर। इसका टॉर्क बैंड भाई साहब इतना अच्छा है, मुझे कभी कभार लगता है इस 800 सीसी के इंजन में भी इतना दम है, इतना पावर है, तो कभी कभार लगता है कि भाई साहब मारुति अगर छठे गियर का छठे गियर को भी दे तो भाई साहब इसको हाईवे में चलाने में और भी मज़ा आएगा, पर इतना लालची होना भी अच्छा नहीं है। <laughs> तो ये रही Alto 800 के clutch और gear box के बारे में। और एक और चीज़ मैं बताता हूँ ब्रेक के बारे में। ब्रेक ठीक ठाक है, आपको सिटी कंडीशन में काफ़ी है, पर अगर आप बहुत ही तेज़ चलाते हैं तो ये गियर आपको शायद इतना इफेक्टिव ना लगे। तभी आपको क्या करना है, इसी गियर को, इसी ब्रेक को आपको 2-3 बार मार के और उसको आप स्लो कर सकते हैं गाड़ी को। तो ये रही आज का वीडियो। तो इंजन के सो clutch के बारे में, gear box के बारे में और ब्रेक के बारे में हमने बात की। देखते रहिए Motor Doc चैनल को, like kijiye, subscribe kijiye और शेयर कीजिए। मैं ऐसे ही आपको मज़ेदार कंटेंट लेते लेके आऊँगा। Thank you so much, have a nice day.